एल्इक्टिकुअ्क करने के लिए आर नहें मैं इसे QW manufacturing वह द्शुर्त मरें कम से कम करेंड है इसमें डिखे और उसको ट्रेस आउट कर सकें और सभी जो कनेक्टि लोड है उनको आपने स्मूर्ली कंट्रोल कर सकें यह उसमें विश्यस्ता होने चाहिए सिस्टम ऑफ वाइडिंग में यह है कि इलेक्टिक पावर सब्ली करने को कंपनी जड़ी जिनको डिस्कॉंप करता है अपने वह जो अपने जो पावर के सब्ली जो कर समय के फिर्मी सेज्ट या बिलिंग के जो में जो गेट के बाहर एक पॉइंट तक में पहुंचा जाती है हुए वहां से जो है कर दया जयाता है एक कर दी है बडी तो बडलिंग के लिए डाल सी यह पिर पाल सर्कुिट लाइटिंग सर्कुिट इस तरसे अलगलग डिस्टिपूट कर दिजी जिसे कि आप उनको पंड़ोल करना एजी रहा है अब ऑग एलेक्ट्रिक वायर को अगर वायरिंग को अगर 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 आपन क्लासिफाइग गरें तो यह पाँच क तो पर्सलीन यettes बने होगे बटन टाइप डॉस्न में खाचे होते हैं वह गर्यों के ग second करना किए से लगा दिगा दिजी फिलिए सो है गिद्तर से बास अशुब कर दीजिए सुबयत i.e. ar पर दो साल के लिए चाहिए तो आपर क्लेंट वाइरिंग की जाती है इसमें कंड़क्टर के बीच में इस्पेस तो अच्छा होता है लेकिन ये फुद इस्पेस ज्यादा लेती वाइरिंग करने में और दीखना भी वाइरिंग होती है फिर भी इसके कुछ एड़वांटेज करने में फाल्ट इसका वीजीबल होता है अगर फाल्ट आए इनकेस तो चल्दी सा आपको दिख जाएगा रिपेरिंग वीजी हो जाएगी और इसमें कोई अल्टरेशन और एडिशन अगर करना है जैसे कोई लोड आटा ना जोड़ना तो वाइरिंग में अल्टरेशन वी अगर चांस रहते हैं ज्यादा लाइप नहीं है और अगर क्लिंट अगर दूर है तो इसमें जोल आने के विए संभावना तो सैग भी हो जाता है इसको फिगर में देगी इस लाइड में कर देंगे यह क्लिंट है जैसे मानलों यह पॉर्शन को बना इसमें तीन गुरू दिख रहे है तो इसको अपन दिवार किटी से लागा देंगे इसको परीफिर कैप आ जाएगी बीच में आ जाएंगे तो इस तरह से दिखेगा और अaktर वाइरिंग कमेंटी इस तरह से अपने पू ना जरा है नेक्स वाइरिंग जो उस थियो कमपामलि इसका नाम काशिंगे बिख यह आए इसमें एक केस राच यहाने लिभी डार जो दुटी आ इंदिनोवाइन जो आशकल प्लस्टिक एषिक इसको चीए किडी तो मैट् पर जहां जहां आपको यह वायरिंग करनी है, जो इसके अधवांटेज अगर देखें तो एडवाजन यह वायरिंग कर सरल है, और जल्दी से इस्टाल हो जाती है, मजबूत होती है, और दूरेबल है, लाइप अच्छी है, और इसमें भी अल्टर्शन अगर करना कर्ष्टो कर सकते हैं, वायर एक्स्पोज नहीं होता है, तो इसमॉक डशका इस पर परवान होता है, और दीस वेड़न अगर देखें, यह कोस्ट ज़्यादा होती है, इसमें जो वायरिंग के लैंद पर तुलना में ज़्यादा की ज़रूद वरती है, कारण की क्शीन टेपिन वायर तो इसमें अगर जोइन्ट है तो वो सिदा जंसन पर जाएगा बीच में नहीं दे सकते हैं तो वायर को टूटे वगर बचियत इसमें आप भी उजने कर वाएंगे इसकान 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 बढ़ जाती है आपसके सबस्कान इसमें केशिशल लिए हैंगेга विरग काभी दूसरा है अगर आग जो और इसमें के उद्सकान इसकान है थीकूर को तो इस ने किसेए अगर युज है। तो इसमें तर्माइट वगरा जो यह उन उसका जो है इफेक्ट इसको दुस्परबाव से पढ़ सकता है तो टर्माइट वगरा इसको खा जाते हैं लॉंग टाइम में और इसमें आग लगने जो भी संभावना रहती है अब इसको फिगर में देगा तो इस तरह की पीवीसी क कनेक्टर लगा रहे है इसको करते हैं टी ऐसी क्राउंश एल्बो अगरा सो बात है इस तरे से वित्टी से दिवार पर इफेक्स किया जा था फिर वाई पर इसमें डाल देगा थां से वसके राष किया गृताइब और कि आंज भप्चिको इसमें बै बैटन, राषवा और कुझ करते हैं इसमें लखड़ी कि पत्ती हो गृते इसमें कि बैटन की या उसको कृती होती हुझ का उसको बैटन को दिवार पर गिटी कर गए इसको अपने फिक्स कर देते हैं लेयोट करने के बाद में फिर वायर इचाके और उसमें जो प्रास के जो लिंक या क्लिप होते हैं जिसको बकल भी बोलते हैं उसकी एल्प बांग दिया जाता है इसके अगर देखें आप तो अगर देखें तो यह आउट्डोर वायरिंग के लिए शुटे पर लिए कारण के इसमें जो करने आपकी कैबल है उसके दूप आती है तो कैबल की लाइफ कम हो जाती है इसलिए इंडोर में इसको किया जा सकते हैं दूसरा इसमें जो एटमस्फेरी की मिडिटी महा इस्ट इसको डिवार पे इसको ग्याल से लगाया फिर इसके उपर यह वायर डालके यह किलिप इनको ट्राइब करजें यह रेडी किलिप अपने को मिलते है नेक्स कंड्यूट वायरि यह बहुत पपुलर है और इन दिनों में यह ही उज़ता है अगर रूम चोटा है तो यह क्या अजूब श들이 पह Naturally के कान्डूट को दो तरह के कंडीट रहते हैं या तो मैटली कंडीट क्लास एंग बाइब के लिए निले पाइब रहते हैं फिर इसमें वाइरिंग करते हैं एक यह वायर डाल देते हैं यह जिए तरह के डाला जाता है जब एक बार कंडूट अगर आप बिचा जएंगे उसके बाद इस वायर की हल्प से आप केबल को बांद के उसमें से पार करवा सकते हैं की स्कूरू की ती कॉपलिंग एअलबो आप उसके जरूर पर आप इस वायद पर में एकस्पोर वायर मिन पर पुट ये इसय करेंगे मिए वायर में के जरूर्ट परदी है आफ रहूर हूं ऑल सर्सेट और व्ले शॉल्प पर दीय और इसको वहां पर आपन फास्टिंग कर जाते हैं, एडवांटेज है कि इसको मेन एडवांटेज ही है, इस सबसे सेफ वाइटिंग है, एबिरेंस इस पी बहुत बड़ी है, इस पे कोई वियर टीर यक्षाव का फरकने पड़ता है, एड़ास्फिर गोमीडिटी स्मॉप का भी कोई फरक ने पड़ता है, लोंग लास्टिंग है, इस राटम दे लेकर तो यह एक्षफेंसिव है, महेंगी है, एक्षपर वाइर मेन की जरूत परती है, इस्टालेशन में, और फ्यूचर में कोई अल्टेशन करना है, तो वो इसमें पोसिबल लिए है, क्यांकि और यह जो यू किलिव, इनकी अल्प से इन वाइर को दिवार के एक्षक करते है, यह क्ड़ुटू में, क्ड़ुटू पाइपे साइज इस्तरस ले जाती है, जो इन वाइर के में तो थ्री-फोर्ट से ज्यादा निक बरे, अदर्वाइस कुलिं के समसे आती है, तो इसी का पावर में कंडूट वाइरिंग गई तो जिसमें को अपने सेल्ड करते हैं आजकल जैसे इसका सबसे ज़्यादे चलन होरा मौडन ताइम है तो दिवारों पर वाइरिंग करते हैं जो प्लास्टर करना से कहले हांचे बना देते हैं कटर के अलग से उसमें यह इसमें के वाइर की जो लेंद और कंडूट की जो लेंद है आप उसी ताह 90 डिग्री पर जाके मुडने के जिरूरत नहीं है आप सौर्ट कर दे ले सकते हैं इसमें कर दो दोनों गी लेंद कम से ही और कहले जो वाइरिंग करते ते बीवारों पर वहां से अलगले लोड को जाते थे अब जो आशी सी के मकान बनते हैं तो वाइरिंग जो है बीचा ही जाती है च्छत किया है च्छत में आर्ची की डाल देते हैं कि यह पंडूट पाई उसमें से अपने यह वाईर विचा लेंग जान से यह अब दीवारों पर अबना को वाइरिंग में होती है और में उसमें पाई बहाया तो इस रहाले जाती है तो फैर्छार पर अध्यों प्र Luckily प्लास्ट च्छय पेवारों पाइरिंगं में पोरी कांसेल यहगा गांसेल युशに कांसेल लाइरिंग बोलते हैं तो एक कंडूट कह adopt का युड़ूछ है सबसे जादा भोलेर है कॉ जो कि इसको होटल वाइरिंग भी बोलता है इसका यूज कहा होता है जैसे आप समझिए होटल में कुछ रूम है पंदरबीश वहर रूम में एक कुछ बटन देचे तो कस्टमर जो भी वह बजाएगा इसको कॉल करना होगा तो रिसेप्शन पर उसके बैल बजाएगी तो बैल तो जितने रूम होते हैं वह बल्प लगाते तो वह एक्टेंडन जो बैल बजेगी तो उदर देखागा बोर्ड की तरफ तो वह बल्प नंबर देखे पता लेगा कि कौन सा बल्प बलोगा है यह इसको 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 अटेंड कर सके इसलिए इसको वोटल इसको अस्विटल में यूजगा जाता है जिए वहाँ पर रूम के जगह पर पैसन पैर हो जाता है यह इसको वर्किंग है यह इसको वायरिंग है इसको देखे जैसे यह बल लगिए न्यूटल तो सिधा गया सब बल को सब यह इसमें अभी फॉर एक्जम्पल आप दीन को और बैल को और जो फेज है वह उसको कंट्रोल रहा है पूस्पटन स्विट यह स्विच है हर रूम में अलग लग इस तरह इसा पता लग जाता है कि किस रूम से कॉल है यह आपके रिस्प्शन अरिया पर यह बल लगी रहती है और यह एक बोर्ड पर यह सब आपके बल लगाते हैं यह बहलोर इंडिकेटर नेक्स लेक प्लोरस एंट्व लैट कि अपने यूज करते हैं इसमें इक बड़ेशन ट्यूब होती है लेंप टेकर ट्यूब होती है यह इसमें वेक्यूम से होता है पार्शली वेक्यूम तो खुछ मरकरी के पूंदे डाले जाती है य इसLPम फिसपे लांप पर नमadya कि पीश्चर की रूख गर्वेक्यूम के दिश्चर की थो रिए लगती है। इसमें गैसें डिश्चर जब श्रू हो जाएगा इसमें एक पार प्रैक्ड भावन हो जाएगा रहा इंडर के एर ब्सक्र्स बाप और यह लैद आपने नहीं से दिखते हैं तो इस ग्लास तीव के इनर शर्पेस्ट फ्लोरसन मेंट्रियल के होती है इसका नाम लग जादा था अइसका नाम है फ्लोरसन ट्यू और यह ट्यू फॉर्म है तो उससे अपने को वीजीबल वाइट लाइट डिखती है, अब क्या है कि इस गैस से डिस्टार को सुरू करने के लिए हाई वाल्टेज के जब होती है, तो हाई वाल्टेज जैसे यहां से जब सप्लाई सब्सक्राइब करेंगे, तो यहां तो रेशन जाद है ट्यूब के अ सुरूटास है एक होदी बाइमैट Alek इस। थोड़ी देर बाद में यह बाईमैटले की इस तो यह क्या है कि इसका कनेक्शन जो इस ब्रेक हो जाता ता फहले जी सौत होता है तो इसके कारण कि वॉल्टे सर्ज डॉल ओलोग होता है यह आई वॉल्टे सर्ज होता है, इस मे ब्रेकडाउन हो जाता है नियों बाल जो इस वाक्त तुम लाइट के यह जो ये जो इलक्रोड है यहाँ पर वॉल्टीज मिलेंगे सफ्प्राइई वाल्टेज़ अबिलतेज के बारोल थोड़ी देर के लिए उस सफ्टर वाल्टेज़ जो रैस्मांज इसको जो फिलोकर ने देखने कुसे नहीं है, डोनों ट्रॉलाइट जो है, परलेल लगना देखने